Oofam टेक्नोलॉजी के तरफ से ये स्लीपर है और ये है पेन रिलीफ स्लीपर, यानी जिन लोगों के पैरों में काफ़ी दर्द होता है वह यह स्लीपर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो आपको यहाँ पे ईमेल मिल जाता है, साथ ही इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर हर जगह आपको ये इनका दिख जाएगा। इनके बारे में अगर जानना है तो यहाँ पे आपका इंटरनेशनल साइज जो दिया हुआ है चार्ट आप देख सकते हैं कि आपको क्या साइज बनेगा अगर आपका इस तरह से आपका आ रहा है तो। और इसको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है, ये भी इनका सामने में ही डब्बे में लिखा हुआ है। साथ ही ये कॉफ़ी ब्राउन कलर का है, वन एटी नाइन रुपीज़ में ये आपको मिल रहा है। और मतलब साइज़ के अकॉर्डिंग इसका प्राइस फिक्स है। जैसे ये सात नंबर है तो इतने प्राइस का है। मैं इसका आठ नंबर ग्रीन कलर इसके पहले मंगवा चुकी हूँ, मतलब खुद ही दुकान जा कर के ली थी, वो मुझे दो सौ दस रुपये का पड़ा था और ये मुझे थोड़ा सा कम में पड़ा। मतलब साइज़ के अकॉर्डिंग हो सकता है आपका प्राइस कम या फिर ज़्यादा हो सकता है। चलिए आज मैं आपको इसको खोलकर भी दिखाती हूँ कि ये जो स्लीपर है ये किस तरह का है। एक तो मेरे से दुकान में गलती हो गई ये कि एक मुझे स्लीपर मिल गया है लाइट ब्राउन, जो कि आप बाईं तरफ देख रहे हैं, और दाहिने तरफ जो आप देख रहे हैं ये है डार्क ब्राउन कलर, यानी कि दो कलर मुझे मिल गया है जो कि अलग-अलग हैं। मुझे लगता है दुकान में बहुत ज़्यादा भीड़ थी जिसके कारण मुझे <laughs> ये स्लीपर मिल गया। देख सकते हैं जो साम-, सामने का है वो ज़्यादा डार्क ब्राउन है और उधर वाला लाइट ब्राउन है। दोनों स्लीपर में आपको देखने को अंतर मिल रहा है। तो ये एक गलती हो गई, मैं भी खड़े खड़े बस बोली मुझे ये, मैंने फ़ोटो दिखाया क्योंकि मैं सेम ऐसा ही ग्रीन कलर का स्लीपर घर में यूज़ कर रही हूँ। मैं बोली मुझे ऐसा ही सेम स्लीपर मुझे दे दीजिए आठ नंबर, तो उन्होंने बोला कि आठ नंबर नहीं है सात नंबर मिलेगा और ये ब्राउन और पिंक ही कलर है। तो मैं बोली कि ब्राउन ही दे दीजिए क्योंकि पिंक कलर तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा। तो मैं सात नंबर ही ले आई, बार बार बोल रही थी आठ नंबर है तो दीजिए, आठ नंबर है तो दीजिए, उनके पास था नहीं। जब मैं इसको देखी तो मुझे लगा कि ये थोड़ा सा मुझे टाइट हो रहा है, क्योंकि जब मैं इसको पहनी और इसका एक और पिंक कलर भी था तो वो भी मुझे टाइट हो रहा था। हाँ साइज़ तो आ, मतलब करेक्ट थी, मतलब होता है ना कि साइज़ करेक्ट है, लेकिन इसमें क्या है ना करेक्ट साइज़ में भी आपको बार बार पहनने और खोलने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। तो घर में क्या है ना थोड़ा सा कंफर्टेबल स्लीपर ज़्यादा अच्छा लगता है कि अगर आप अचानक बेड पे बैठे हुए हो, कोई काम पड़ गया, जल्दी से उठो, जल्दी से स्लीपर पहनो, जल्दी से चलना शुरू कर दो। और यहाँ तक कि बहुत सी महिलाओं में ये ख़ास बात कॉमन है कि काम करते करते उन लोगों को किचन में सबसे ज़्यादा खड़ा होना पड़ता है। मतलब आप कुछ भी घर के काम कर रहे हो ना, आपको किचन में बहुत देर खड़े रहना पड़ रहा है। तो ऐसे में जो भी महिलाएँ पैर दर्द से ग्रसित हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग स्लीपर ले सकते हैं। ये यहाँ पे सात नंबर मुझे एग्जैक्ट मतलब फिट हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा भी लूज़ नहीं है, तो मुझे क्या होगी पहनने में थोड़ी परेशानी होगी। मेरे अनुसार आपको यही कहूँगी कि अगर आप घर में स्लीपर वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो परफेक्ट साइज़ मत लीजिए।
बगल में देख रहे हैं ना, मेरा स्लीपर एट नंबर है, जो पहनी हूँ वो है सात नंबर, ठीक है, सेवन नंबर है। तो मुझे सबसे अच्छा अगर दोनों में से कहा जाए ना तो वो ग्रीन वाली है जो मैंने अभी एक महीने पहले ही निकाली है और यूज़ कर रही हूँ मैं। ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी और ये मैं पहन रही हूँ, लगभग एक महीने हो गए हैं। इतना आरामदायक है, फटाफट बेड से उतरती हूँ और स्लीपर खोल करके और उस स्लीपर को मतलब अभी आपको चेंज करके दिखाऊँगी। मतलब बेड से उतरो, स्लीपर पहनो, फिर अगर कुछ काम है, जैसे कि होता है ना कि गर्मी का दिन है, हवा खानी है, तो चलो जल्दी जल्दी किचन से निकलो, चप्पल खोलो और आप लेट जाओ, फिर से थोड़ा सा उठो, जल्दी से चप्पल पहनो, फिर किचन में आ जाओ कुछ काम करने। जैसे सब्जी ही बना रहे हैं तो सब्जी बनाने में ए, मतलब आप कंटिन्यू कितना खड़ा रहेंगे, केवल स्पेशली अगर आप सब्जी बना रहे हो या कुछ ऐसा काम जिसमें आपको थोड़ा थोड़ा ब्रेक मिल रहा है, वैसी स्थिति में लगता है ना थोड़ा सा आराम कर लिया जाए। तो ऐसे में मैं जब आठ नंबर ली थी तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा था और मैं यही ले ली। मैंने इतना ध्यान नहीं दिया कि क्या टाइट क्या ढीला, बस मैं बोली कि मेरे साइज़ के अनुसार मुझे आप स्लीपर दिखाइए। उन्होंने आठ नंबर निकाल के दिया, मुझे ये पसंद आया, मैंने ख़रीद लिया, ठीक है। ज़्यादा मैं इतना ताम झाम नहीं करी कि ये नहीं पसंद है तो वो डिज़ाइन ये डिज़ाइन, कुछ नहीं। मुझे जो आरामदायक लगा मैंने वो देखा और वो लिया और ये मुझे अच्छा लगा, इसीलिए ये जो आप ब्राउन कलर का स्लीपर देख रहे हो ना, ये ब्राउन कलर का स्लीपर मैं ख़रीदी। ये थोड़ा सा साइज़ में छोटा मिल गया, लेकिन खैर कोई बात नहीं, घर में ही तो पहनना है ना, तो ये भी मुझे ठीक ठाक ही लगा। और ये स्लीपर मुझे अच्छा लगा, लेकिन ये जो ग्रीन है ना, ये तो मतलब मैं क्या कहूँ, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा। तो मैं आप लोगों को भी सजेस्ट करूँगी कि अगर आप लोग घर में स्लीपर पहनना चाहते हैं तो एक साइज़ आप बड़ा लें, ताकि आपको जल्दी जल्दी कभी भी पहनना हो, खोलना हो तो आराम रहे। अब मैं बताना चाहती हूँ कि क्या जल्दी जल्दी और क्या आराम। देखिए, लड़कियों के लिए तो कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि लड़कियाँ अपने पैरों में ना बिछुआ पहनती हैं ना पायल पहनती हैं। और जो महिलाएँ होती हैं तो उन लोगों को क्या है ना, पैर में बिछिया है, एक है, दो है, कोई बड़ा बिछिया पहनता, कोई छोटा बिछिया पहनता, सबका अपना अपना पसंद है। पायल भी पहन रहे हैं, पायल से कोई दिक्कत नहीं है। मेन यहाँ दिक्कत होती है बिछिया से। बिछिया अगर उठी हुई डिज़ाइन है या फिर थोड़ी बड़ी साइज है तो पैर क्या है ना, चप्पल में घुसती ही नहीं है, मतलब दिक्कत करेगी आपको बार बार घुसाने में, निकालने में। तो इन सभी परेशानियों से अगर आप भी जूझ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा एक साइज़ मेरे जैसा स्लीपर बड़ा लेना पड़ेगा। और ये मुझे परफेक्ट होती है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, मैं आपको दिखा रही हूँ। देख सकते हैं पूरा पैर ही तो अच्छे से फिट हो गया है। कभी मैंने जब से मैं इसको ख़रीदी हूँ ना, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया कि ये मतलब साइज़ बड़ा है या छोटा है, बस देखिए कि हाँ ये मुझे बन गया है और मुझे परफेक्ट हो रहा है, तो बस मुझे ये पसंद आई। और मैं इसी के लिए मैं गई थी आठ नंबर लेने, लेकिन मिला नहीं दुकान में, और कोई और दुकान वाले बैठे हुए थे और उनके पास भी ऑलरेडी दो तीन ग्राहक थे, उनके सामने ही खड़े थे और बोल रहे थे ये दो वो दो ये दो वो दो ऐसे करके। और कुछ बैठे हुए थे वो लोग अलग परेशान कर रहे थे, जल्दी दिया भैया नहीं तो हम चल ली ऐसे करके। और मैं बोल रही थी मुझे ये वाला चप्पल केवल दे दीजिए, बस मैं चली जाऊँगी, मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुझे बैठ करके देखना नहीं है। <laughs> तो सब लोग अपना अपना मतलब किए जा रहे हैं। वो बेचारा एक ही था शायद, एक या दो था, वो परेशान हो चुका था शायद, इसलिए मुझे गलत कलर दे दिया। और अब मैं उसके पास बदलने नहीं जाऊँगी क्योंकि इतना भी ये नहीं है कि एक गुलाबी दे दिया एक पीला दे दिया तो चलो जा कर के बदल दो। दोनों ब्राउन ही है, बस हल्का सा लाइट का अंतर है। देखती हूँ कि किसने किसने नोटिस किया, किसने किसने नहीं। क्या आपको अगर मैं नहीं बताती क्या आपने नोटिस कर लिया होता? क्योंकि दोनों थोड़ा थोड़ा सेम ही लग रहा है। ये देखिए यहाँ पे तो और भी नहीं पता चल रहा है। तो यहाँ पे मैंने अभी बिछुआ और पायल नहीं पहना है। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि आपको पहली बार देख रही हूँ कि मतलब बहुत से लोग कमेंट किए थे मेरा कम्युनिटी पोस्ट में या फिर कमेंट्स में मैंने पढ़ा कि आप पायल और बिछुआ क्यों नहीं पहने हैं। तो अभी मेरे पैरों में इतनी ज़्यादा दर्द हो रही है ना, इसलिए देखिए मैं अलग-अलग तरह से स्लीपर ट्राई कर रही हूँ। यहाँ तक कि पैरों में इतनी दर्द हो रही है ना कि मुझे मतलब कभी-कभी होता है ना कि मुझे अपने पैरों को टेढ़ा करके सुबह-सुबह मॉर्निंग टाइम चलना पड़ता है। मतलब जैसे ही सुबह उठूँगी ना इतना मेरा पैर का एड़ी में दर्द होता है। और इसीलिए इस टाइप की मैं स्लीपर ली हूँ ताकि मुझे आराम मिले। ये काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसा होता है ना कि गद्देदार वाला स्लीपर है, मतलब स्पंजी जैसा है। तो और क्या चाहिए, स्पंजी जैसा ही स्लीपर ज़्यादा अच्छा होता है अगर पैरों में दर्द हो। तो मैं ना जब भी सो करके उठती हूँ, अभी मेरा तीन तीन महीने से ये प्रॉब्लम है, मतलब मार्च से ही मेरा प्रॉब्लम हो गया है, मार्च अप्रैल से ही। जो मैं बोल रही थी ना मेरा हील्स में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। मैंने क्या कुछ नहीं उपाय किए, दवाइयाँ भी खाई, यहाँ तक कि मैंने पत्ते भी लगाए और कुछ उसको क्या बोलते हैं पेन रिलीफ के लिए और भी मैंने कुछ कुछ किए, लेकिन मेरा दर्द ठीक नहीं हो रहा है। और इसी वजह से मैं काफ़ी सारा स्लीपर भी चेंज कर रही हूँ, शायद इससे आराम मिले। लेकिन हाँ, एक मीशो से मैंने जो स्लीपर ऑर्डर किया था ना, वो स्लीपर पहनना मैं बाहर यूज़ कर रही हूँ। वो जैसे ही गड ये कोई पत्थर वगैरह में पड़ता है ना तो ऐसा होता है ना कि वहीं एड़ी के पास जब दब जाता है पत्थर और मेरा पैर, तो इतना तेज़ दर्द हुआ था। एक बार मैं गई थी वो पतला स्लीपर पहन के, और मुझे लग रहा है ना कि एक स्लीपर मुझे ऐसा ही गद्देदार वाला लेना पड़ेगा जो मैं घर में पहन, घर के बाहर पहन सकूँ, क्योंकि घर के बाहर आपको प्लेन फ़र्श नहीं मिलता है। आपको क्या मिलेगा, कहीं पत्थर है, कहीं कंक्रीट है, कहीं ऊँचा जगह है, कहीं नीचा जगह है, कहीं कांटे हैं, कहीं कुछ है, मतलब अलग-अलग। लेकिन ये वाला स्लीपर में लिखा हुआ है कि इसको धूप से बचाना है, तो मुझे लगता है कि ये स्लीपर घर के बाहर तो मैं यूज़ नहीं कर पाऊँगी। अब मुझे कुछ सोचना पड़ेगा कि मैं घर के बाहर क्या पहनूँ। हाँ, वीडियो देख रहे हैं तो मैं बता देना चाहती हूँ कि एक और मैंने स्लीपर लिया है दुकान से, लंका गई थी मैं, मेरी मम्मी आई थी घूमने, उस वक्त मैं एक और स्लीपर ख़रीदी हूँ, फ़्लाइट की है, और उसकी भी अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाली हूँ कुछ दिनों में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा प्यार दीजिएगा, और अगर यूज़फुल लगेगी तो शेयर कर दीजिएगा।
और पायल बिछुआ नहीं पहनने का एक और ये भी कारण है दोस्तों कि जब मैं सुबह उठती हूँ ना, मैं बताई ना, जब मैं सुबह उठती हूँ मेरे हील्स में इतना दर्द होता है कि मेरा पैर टेढ़ा हो जाता है, मतलब चल ही नहीं पाती हूँ सीधा, और ऐसे में ना मेरा बिछिया ऐसे फंसने लगता है स्लीपर में। इसलिए मैं अभी टोज़ रिंग भी खोल दी हूँ, और टोज़ रिंग खोल दी और पायल मेरी कब की टूटी हुई है, फरवरी मार्च से ही ख़राब हो गई है, तो वो भी अभी तक ख़रीदी नहीं गई है। मेरे हस्बैंड के पास टाइम नहीं है या जो भी ख़रीदना नहीं चाह रहे हैं, और मैं खुद अकेले जा कर के ख़रीद नहीं रही हूँ, तो न पायल है और बिछुआ मैं अपने हील्स पेन की वजह से मेरा पैर टेढ़ा हो जाता है, चल नहीं पाती हूँ, जिसकी वजह से नहीं पहन पा रही हूँ। तो खैर जब भी वीडियो बनाऊंगी तो आप लोग को मिल जाएगा, बट ये घर के लिए था और घर में कैसे आप स्लीपर पहन सकते हो तो इसलिए था, तो इसलिए मैं ज़्यादा इसमें टोज रिंग और एंकलेट्स पे ध्यान नहीं दी हूँ। प्लीज़ वीडियो को इतना भी इग्नोर मत कर दीजिएगा, ख़राब मत बता दीजिएगा। ये सारी वीडियो के लिए भी हम लोग मेहनत करते हैं, हम लोग मतलब मैं खुद भी मेहनत करती हूँ, दुकान जाना, स्लीपर खरीदना, है ना। <laughs> चलिए thank you friends, bye.